स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। rrc cr यानी railway recruitment cell central railway की तरफ से आईटीआई पास आउट कैंडिडेट्स के लिए 2400 से ज़्यादा पोस्ट पे अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी आई थी, जिसकी एक अपडेट यहाँ पे निकल के आ रही है। तो अगर आप लोगों ने भी सेंट्रल रेलवे से अप्रेंटिसशिप भरा था तो ये अपडेट आपको ज़रूर देखनी चाहिए। देखिए यहाँ पे रेलवे में इतनी अप्रेंटिसशिप हर डिवीजन से आ रही, कहीं ना कहीं बहुत सारा डाउट क्रिएट हो जाता है कि कौन सी अप्रेंटिस का कब डीवी हो रहा है, कब ज्वाइनिंग हो रहा है, एंड उसमें कुछ कैंडिडेट्स कन्फ्यूज हो जाते हैं। तो उन तक जब मेल आता है, कुछ इन्फॉर्मेशन आती, तो हमारे पास जब वो शेयर करते हैं तो हम आप सबके लिए अपडेट बना पाते हैं। तो एक आप सबसे रिक्वेस्ट होगी, आपके पास कोई ऐसी अपडेट आती है tech study I T I at the rate Gmail dot com पर शेयर किया करिए। जैसे भी एक कैंडिडेट ने यहाँ पे शेयर किया कि सर हमारे पास इस तरह से मेल आया, इसका हम पूरा थोड़ा सा समझाइए। तो देखिए सेंट्रल रेलवे से अगर आप अप्रेंटिसशिप देखेंगे तो एक अप्रेंटिसशिप देखिए आपकी यहाँ पे आई थी, ये है जो कि थी 2023-24 की। तो इसमें अभी ज्वाइनिंग या डीवी ऐसा प्रोसेस अभी इसमें नहीं हो रहा है। एंड अगर आपको मेल आता है, कुछ होता है तो आप लोग एक बार ज़रूर बताइएगा। इसके पहले एक अप्रेंटिसशिप आई थी यहाँ पे 22-23 की अप्रेंटिसशिप आई थी, जो कि दिसंबर के महीने में निकाला गया था और उसके फॉर्म जनवरी 2023 तक भरे गए थे। ठीक है, उसका यहाँ पे फाइनल डीवी हुआ था अक्टूबर के महीने में। उसमें अभी ज्वाइनिंग का जो लेटर है वो जारी किया गया कैंडिडेट्स को एंड मेल के माध्यम से इन्फॉर्म किया गया। ये जो अप्रेंटिसशिप आई थी 2022-23 वाली, इसका यहाँ पे अभी हम बात करने वाले हैं। जो नई अप्रेंटिसशिप थी अभी उसका कुछ अपडेट नहीं आया, जैसे आता है आप तक हम जरूर पहुँचाएंगे। आपके पास अगर मेल आता है, ऑफिशियल वेबसाइट पे चीज़ें आती नहीं हैं, तो आप वो मेल हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो यहाँ पे हम इस अप्रेंटिस की बात कर रहे हैं जो कि दिसंबर के महीने में निकाला गया था और 15 जनवरी तक इसके फॉर्म भरे गए थे। 2422 पोस्ट पे अप्रेंटिसशिप आई थी। तो इसी में जैसे कुछ डिवीजन से जो वैकेंसीज आई थी, जैसे मुंबई डिवीज़न इसमें था, कुर्ला डीजल सेट की तरफ से ज्वाइनिंग के लिए मेल आना स्टार्ट हो चुका है। आप लोगों ने कहाँ से फॉर्म भरा था सेंट्रल रेलवे 22-23 का एंड आप ज्वाइन कर चुके हैं डीवी के बाद या नहीं, आप लोग एक बार कमेंट करके बताइएगा। भुसावल, पुणे, नागपुर, सोलापुर, ये कई डिवीजन से यहाँ पे वैकेंसी जो है निकाली गई थी। इस तरह से देखिए इन्होंने यहाँ पे हमको मेल फॉरवर्ड किया अपना कि 14 दिसंबर तक वहाँ पे पहुँचना है, बट 14 दिसंबर नहीं है, अगर आप किसी रीजन से नहीं पहुँच पाते तो आपको और टाइम यहाँ पे दिया जाएगा। और ये 181 से 190 तक का इनको यहाँ पे जो कॉल लेटर है वो भेजा गया, जो शॉर्टलिस्ट हुए थे। एक मैंडेट भेजा गया बैंक का एंड यहाँ पे कुछ फॉर्म्स भेजे गए जिसमें आपका मेडिकल फिटनेस सर्टिफिकेट का प्रोफार्मा, कास्ट सर्टिफिकेट का प्रोफार्मा, डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट का प्रोफार्मा, वो सारे प्रोफार्मा है जिन्हें अगर आपके पास ऑलरेडी है तो मेडिकल सर्टिफिकेट का प्रिंट निकाल के आप बनवा लीजिएगा। बाकी कास्ट सर्टिफिकेट एंड इन सबको आपके पास जो सेंट्रल गवर्नमेंट फॉर्मेट का है उसे ही लेके जाना है। तो आइए कॉल लेटर देख लेते हैं। तब तक आप लोग सब्सक्राइब वाला बटन जरूर दबा दीजिएगा, क्योंकि अगर आप आईटीआई से जुड़े हैं तो आपको चैनल से भी ज़रूर जुड़ना चाहिए, जिससे आपको सभी तरह की अपडेट, इन्फॉर्मेशन एंड पढ़ाई की वीडियोज हमेशा मिलती रहेगी। और ऐसी सभी अपडेट इन्फॉर्मेशन के लिए आप जुड़ सकते हैं टेलीग्राम चैनल पे भी, Tech Study ITI नाम से है, डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक भी दी दी है, आप सर्च करके भी जुड़ सकते हैं।
ये है ज्वाइनिंग लेटर यहाँ पे पवन कुमार महतो जी का, इसमें देखिए पहला नाम है, डीजल सेट कुरला की तरफ से जारी किया गया। एंड ये देखिए सी आर टी बाईस, ये जो सी आर टी बाईस आपका रजिस्ट्रेशन नंबर है ये डिनोट करता है कि बाईस वाली अप्रेंटिसशिप का फॉर्म है। जो अभी आपने फॉर्म भरा उसमें आपका जो रजिस्ट्रेशन नंबर रहेगा वो सी आर टी तेईस करके रहेगा, ठीक है। उनतीस ग्यारह दो हज़ार तेईस को इनको ये जारी किया गया पर्सनल ब्रांच की तरफ से। एंड इसमें लिखा हुआ है जैसा इनका डीवी वगैरह हो चुका है, तो इसमें ये क्या है आपका, देखिए ये कॉल लेटर फॉर ट्रेनिंग है, ये डीवी का कॉल लेटर नहीं है आपका, ठीक है। तो इसमें आपको एडवाइस किया जा रहा है कि आप 14 दिसंबर 2023 को 10 बजे रिपोर्ट करिए। अगर आप उस दिन रिपोर्ट नहीं कर पाते हैं तो आपको एक और मौका दिया जा रहा है कि ऑन आर बिफोर, यानी 5 जनवरी 2024 के पहले तो आप बिल्कुल रिपोर्ट कर दीजिए, यानी 14 दिसंबर को रिपोर्ट करिए। अगर नहीं कर पाते तो 15-16 से लेके 5 जनवरी के बीच में आप ज़रूर वहाँ पे रिपोर्ट कर दीजिए अपनी ट्रेनिंग को शुरू करने के लिए। इसमें क्या-क्या करना है आपका देख लीजिए। तो जो लेटर नंबर था उसके अकॉर्डिंग आपको मेडिकल सर्टिफिकेट आपको ज़रूर ले जाना होगा, गवर्नमेंट अथराइज बॉडी से उसको बनवा के आपको, ठीक है, बिना उसके आप यहाँ पे ज्वाइन नहीं कर पाएंगे। पीडब्ल्यूडी जो कैंडिडेट है उनको उसका सर्टिफिकेट ले जाना है। आपका एक अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग यहाँ उसके हिसाब से होगा। आपको आने जाने के लिए कोई एक्सपेंसेस नहीं दिए जाएंगे, रहने का भी आपको नहीं प्रोवाइड किया जाएगा, आपको खुद रहना होगा लेके अपनी व्यवस्था करके। अपनी original marksheet, certificate, school college का जो भी है, बर्थ सर्टिफिकेट यानी टेंथ की मार्कशीट, आईटीआई की सभी सेमेस्टर की मार्कशीट एंड आईटीआई का certificate, caste certificate, Aadhaar card and साथ में यहाँ फ़ोटो लिखा है, कम से कम पंद्रह फ़ोटो भी आपको लेके जाना है, ठीक है। कास्ट सर्टिफिकेट आपको ले जाना है, पंद्रह पासपोर्ट साइज़ फ़ोटो ले जाना है, अपना आईडी प्रूफ में आधार कार्ड ले जाइएगा। इसके साथ साथ आपको जो स्टाइपेंड दिया जाएगा उसके लिए आपको कुछ चीज़ें और ले जानी है, जैसे आपको अपना bank passbook including two cancelled cheque, तो कैंसिल्ड चेक भी आपको देना है, ये ध्यान रखिएगा, जिस पे M I C R, I F S C number and bank address लिखा हो, तो कैंसिल्ड चेक भी आपको देना होगा बैंक पासबुक के साथ साथ। Aadhaar card, PAN card, medical certificate तो लिखा ही गया है जैसा, उन सबको आपको at the time of engagement आपको देना ही पड़ेगा, तभी आप वहाँ पे अपनी ज्वाइनिंग कर पाएंगे, ठीक है। इसके बाद आपको कोई फर्दर इन्फॉर्मेशन नहीं दी जाएगी वहाँ जाने के लिए, तो आप लोग वहाँ पे ज़रूर जाके ज्वाइन कर लीजिएगा एंड आपका एक कॉन्ट्रैक्ट फॉर्म साइन होगा, उसके बाद आपकी ट्रेनिंग जो है वो स्टार्ट हो जाएगी। मोस्ट प्रॉब्ली जो ट्रेनिंग होती है आपकी वो आप जब जाते हैं सारा प्रोसेस होने के बाद ही स्टार्ट हो जाती है। कुछ केसेस में कुछ टाइम आपको दिया जा सकता है, चलिए आप चले जाइए फिर आप आके ज्वाइन कर लीजिएगा। तो जो भी कैंडिडेट शॉर्टलिस्ट हुए हैं डीजल सेट कुरला की तरफ से, जिनको मेल आया है, आप लोग कमेंट जरूर कीजिएगा। एंड आपने सेंट्रल रेलवे दो हज़ार बाईस तेईस की अप्रेंटिसशिप का फॉर्म कहाँ से भरा था, आप ज्वाइन कर चुके हैं, आपका डीवी हो चुका है, जो भी अपडेट हो उसे आप एक बार ज़रूर कमेंट कीजिएगा। एंड जो करंट अप्रेंटिसशिप है उसका जैसे अपडेट आता है उसका भी हम आप तक इन्फॉर्मेशन ज़रूर पहुंचा देंगे। तो इस तरह से यहाँ पे कॉल लेटर्स हो गए, साथ में यहाँ पे एक बैंक मैंडेट फॉर्म जो अटैच किया गया, इस फॉर्म को ध्यान दीजिए आप लोग यहाँ से।
नाम, address, mobile number, email ID, particulars of bank account का यहाँ पूरा आपको डिटेल देना है, किस सिटी में बैंक का नाम क्या है, ब्रांच क्या है, उसका एड्रेस क्या है, उसका एम आई सी आर कोड, उसका एफ एस सी कोड, उसका बैंक अकाउंट नंबर आपका एंड अकाउंट टाइप क्या आपका, सेविंग या करंट, वो आपको देना है, ठीक है। एंड यहाँ पे आपको अथराइज जो बैंक ऑफिशियल ना, वहाँ से आपको इसको साइन कराना है, यहाँ बैंक का स्टाम्प लगवाना है, ये आपको वहाँ पे सबमिट करना पड़ेगा। इसके साथ आपको enclose a cancel cheque with mandate form, इस फॉर्म के साथ आपको एक कैंसिल चेक जो है अपना लगाना है। तो आप लोग जाके बैंक एक चेकबुक के लिए अप्लाई कर दीजिएगा, उस चेकबुक का पहला चेक निकाल के उस पर ऐसे क्या करेंगे आप, ऐसे डबल लाइन खींच के उसमें आप कैंसिल्ड लिख देंगे और उसको इसके साथ क्या करेंगे, अटैच कर देंगे। तो इतने डॉक्यूमेंट्स आपको लेके जाना है। I hope आपने जो मेल किया था अब आपको क्लियर हो गया होगा आपको क्या-क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है। और ये अप्रेंटिसशिप अगर आप कर लेते हैं तो आपको सभी बेनिफिट्स मिलेंगे जो रेलवे अप्रेंटिसशिप करने पे मिलते हैं। बीस परसेंट का आपको रिजर्वेशन मिलेगा ग्रुप डी में, पीईटी में आपको छूट मिलेगी, वन थर्ड का आपका जो अप्रेंटिस में नंबर आएगा उसका वेटेज आपका सीबीटी में जोड़ा जाएगा जब आप एग्जाम देंगे। एंड फोर्थ बेनिफिट है आपको एनएससी सर्टिफिकेट मिलेगा, जिसके बेसिस पे रेलवे के बाहर भी अगर कोई जॉब आती है जिसमें आईटीआई प्लस अप्रेंटिसशिप मांगा जाता है तो उसमें आप एलिजिबल हो जाएंगे अप्लाई करने के लिए। अगर आप अभी तक आपका कहीं सिलेक्शन नहीं हुआ है, आप कुछ नई अप्रेंटिसशिप में फॉर्म भरना चाहते हैं, तो करंट में आप देखेंगे तो कई सारे रेलवे की अप्रेंटिसशिप और परमानेंट जॉब्स आई हैं जिसमें भी आप एलिजिबल हैं, उसमें आप लोग फॉर्म ज़रूर फिलअप कर दीजिएगा, ठीक है। रेलवे की अगर बात करें तो करंट में तीन रेलवे की ऐसी अप्रेंटिसशिप है जिसके फॉर्म यहाँ पे भरे जा रहे हैं, जिसमें से पहला है आपका देखिए एक आपका R R C S C R का अभी करंट में वैकेंसी आई सत्रह सौ पचासी पोस्ट पे। इसके अलावा आपका एक एन ई आर का भरा जा रहा है फॉर्म और आपका एक फॉर्म भरा जा रहा है एन सी आर प्रयागराज का। तो जिसमें जिसमें आप एलिजिबल हैं उसका फॉर्म जरूर फिलअप कर दीजिएगा, चेकआउट कर लीजिएगा। चैनल पे हमने वीडियो बना दिया है, आप उसको देख के भी फॉर्म भर सकते हैं। एंड अगर आप टेलीग्राम पे जुड़ जाएंगे तो सारी चीज़ें वहाँ पे भी शेयर रहती हैं, वहाँ पे भी आप सर्च करके आसानी से जुड़ सकते हैं और चीज़ों को सर्च करके उसे अपना देख भी सकते हैं। Thank you very much, ख्याल रखिएगा अपना। मिलते हैं अगली अपडेट के साथ अगले वीडियो में। Thank you. हाँ, जाते जाते एक और लास्ट बात, Tech Study ITI का मोबाइल एप्लीकेशन भी लॉन्च हो चुका है, तो आप लोग उसको प्ले स्टोर से प्लीज़ ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। अभी उसमें कुछ ही चीज़ें अपडेट हुई हैं। आने वाले टाइम में आपको आईटीआई की पढ़ाई की वीडियोज, साथ में उनके mock test, PDF, government job की तैयारी के पीडीएफ, मॉक टेस्ट, सब कुछ आपको वहाँ पे मिलेगा। तो प्लीज़ आप लोग Tech Study ITI का मोबाइल एप्लीकेशन भी, जिस तरह से आप लोग व्हाट्सअप, फेसबुक ये सब इंस्टॉल करते हैं फ़ोन में, इसी तरह से उसको भी ज़रूर इंस्टॉल कर लीजिएगा। Thank you very much.